जब किसी के पास पैसा आता है तो अपने साथ डर और लालच लेकर आता है। नमस्कार दोस्तों, Readers Books Hub में आपका फिर से स्वागत है। रॉबर्ट टी कियोसाकी के रिच डैड उन्हें पैसों के बारे में, उसकी अहमियत के बारे में और साथ में आने वाले डर और लालच के बारे में समझाते हुए कहते हैं कि कुछ और पाने की इच्छा को, बेहतर पाने की इच्छा को लोग लालच कहते हैं, पर मेरे लिए ये इच्छा ही है और इसमें कोई बुराई भी नहीं है। पर यकीन मानो, अगर तुम्हें पाँच डॉलर दूं तो भी तुम्हारी समस्या नहीं सुलझेगी, तुम अमीर नहीं बन पाओगे। अपने रिच डैड की बात सुनकर रॉबर्ट टी कियोसाकी ने पूछा, ऐसा क्यों? अगर मैं इतनी सैलरी उठाऊंगा उसके बाद भी मैं अमीर क्यों नहीं बन पाऊंगा? तब रिच डैड ने कहा, क्योंकि अमीरी मन से होती है, सोच से होती है, पैसे से नहीं। पैसा आज है, कल जा भी सकता है, पर जो इंसान सोच से अमीर है, जो ये जानता है कि पैसे को कैसे संभाला जाए, पैसे को कैसे कमाया जाए, पैसे को कैसे बनाया जाए, वो कभी भी गरीब नहीं हो सकता। इस पर रॉबर्ट टी कियोसाकी ने पूछा, तो क्या हमें पैसों से दूर रहना चाहिए, उसके पीछे भागना नहीं चाहिए? इस पर रिच डैड ने जवाब दिया, पैसों से दूर रहना उतना ही बड़ा पागलपन है जितना कि उसके पीछे भागना। मुसीबत की घड़ी में, पैसे ना होने की घड़ी में, गरीबी के हालत में ज़्यादातर लोग ये नहीं जानते हैं कि कि वो अपने दिमाग से सोचते हैं या दिल से। आपकी भावनाएं आपकी ही रहेगी, पर मुसीबत के वक्त दिल से नहीं दिमाग से सोचना आना चाहिए। अक्सर लोग जब नौकरियां छोड़ते हैं, अक्सर लोग जब अपने बॉस की बुराई करते हैं, अक्सर लोग जब अपने मुसीबतों के पहाड़ की बात करते हैं तो अपने दिल से सोच रहे होते हैं, क्योंकि जो अपने दिमाग से सोचता है वो हमेशा अपनी तरक्की के बारे में, वो इस डर से नहीं सोचता कि उसकी नौकरी चली जाएगी। तुम्हें दिल के हाथों मजबूर होकर, डर के हाथों मजबूर होकर पैसे का गुलाम नहीं बनना है। मैं चाहता हूँ कि तुम दिमाग से सोचो और पैसे को अपना गुलाम बनाओ, ताकि वो पैसा तुम्हारे लिए काम करे, क्योंकि इस दुनिया में सच्चा अमीर वही है जो पैसे के पीछे ना भागे, जो खुद पैसे के लिए काम ना करे, बल्कि उसका पैसा उसके लिए चौबीस घंटा काम करता रहे।